जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा ही होगा कि अगर बत्ती मशीन को हम दूबत्ती मशीन में कैसे कर सकते हैं और कैसे हम दूबत्ती उसमें से बना सकते हैं तो आज की इस वीडियो में कुछ-कुछ चीजें जो है मैंने अरेंज कर ली हैं इसके लिए जिसको हम सैटिंग्स करके जो है दूबती मशीन बनाने की कोशिज करेंगे और मेरे ख्याल से यह सक्सेसफुल हो सकता है और तो कुछ-कुछ मटेरियल्स में अभी रेडी कर लिया हूँ जैसे कि आपको दीख रहा होगा और उसके बारे में सबसे पहले जान लेते हैं तो सबसे पहले यह हमारा एक स्क्वार पाइप जिसकी हमें जोड़त पड़ेगी अभी अभी खाली मटेरियल आप देख लीजिए किस-किस तरीके से आपको रेडी करना है वो चीजें फिर आपको किस-किस तरीके से यह सेटिंग होगी आपको पूरा पता चल जाएगा तो स्क्वार पाइप हो गई यह और यह हमारी पट्टी है जो की यह हमारा सिस्टम में लगेगा और यह सबसे बड़ा चीज हमारा यह ब्लेड है जो की एक पट्टी से मैंने बनाया हुआ है और यह अरजेस्टिंग होल मैंने इसमें भी किया है और यह सामने का इससा आप दोको देखोगे तो थोड़ा सा इसको ब्लेड के जैसे मैंने बनाया है इसको grinding से इसको तेज मतलब मान के चलिए एक छूरी की तरीके से इसको मैंने रेडी किया है तो यह हो गई हमारी पट्टी और कुछ नॉर्मली बॉल्टिंग वगएरा जो है वो लगेंगी तो सबसे पहले हम सिस्टम जो है समझते हैं यह हमारा जो है दूप बत्ती मशीन में इनका कोई काम नहीं है तो इसको हम पहले निकाल देते हैं और यह हमारा आटोमेट सिस्टम है, जैसा कि आपको धूप मसीन आपने कभी देखा होगा, तो आपको पता होगा कि धूप मसीन में खली, यह हमारा सामने का सिस्टम होता है, ना कि यह आटो कंट्रोलर नहीं होता उसमें, और फीडर भी नहीं होता है, तो यह हम तो चेंज न आपको मालूम होगा नई होगा तो आप जान लीजिए हमारा ये बटन नीचे की तरफ करने से हमारी जो मोटर होती है वो कंटिन्यू में चेंज हो जाती है तो आप सेंसर जितने टाइम तक आप दबा के रखोगे उतने टाइम तक ये चलेगी तो ये तो आपको समझ में आ गया feeder का वैसे इसमें कोई काम नहीं है और दूसरी चीज़ इसमें speech controller की है तो वह भी setting देखें के करके अगर हो जाये तो और उसके बाद है हमारा ये die और इसकी और इस die की काफी सारे लोगों का ये comment था कि हमें ये die चाहिए बट ये अभी मैं आपको available नहीं करा सकता जिसके लिए मैं आपको माफी चाहूँगा और आप कोशिस कीज़े कि आपके जो local software से जहां आप spare parts खरिदे हैं machine की वहां से आप available करा ले क्योंकि ये मैं single piece ही purchase किया था तक कि मैं भी एक trial के रूप में इसको मैंने खरीद के लाया था कि इसे बना के देखते हैं कि किस तरीके से ये बनती है बट ये काफी अच्छी है और कुछ trial इससे आप देख लीजिए आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये किस तरीके की है इस तरीके से दीखेगी ये डाई जैसा कि आपको दीख रहा होगा और ये डाई जो है काफी बड़ी है वेट भी है मतलब चूने में काफी वजन है ये और नॉर्मल हमारी अगरबती बनाने वाली राई होती है उससे ये काफी चोटी है तो जमीन आसमान का इसमें फरक है ये फोसीस तो मेरी चल रही है कि मैं सबको अबलेवल करा सकूं बट जिन से मैं पर्चेस किया था उन से मैं भी बात किया हूं तो इनके लिए वो हाँ बोले हैं तो मिल जाएगा तो अच्छी बात है और इसकी साइजे जो होती है वो 6 mm से लेके 8 mm तक होती है जैसा कि आपक जो है हप में कनेक्ट होता है इसके लिए और कोई अलग सी कोई चीजे नहीं लगती तो ये हो ये तो है डाई तो ये डाई हम लगा लिए है अब इसमें जो जो चीजे मैं बनाया हूँ जुगार से उसको फिरा लगाते हैं तो सबसे पहले ये पंटी जो है हम इसेंबल कर दें इसको हमने इसी जो हमारा जो पिश्टन का ये सिस्टम होता है उसमें हमने इसको कनेक कर लिया ताकि ये जब भी मूव करें तो इसके साथ में जो ये सिस्टम है वो भी मूव करें तो उसके साथ हम इसे भी connect करेंगे और दुबत्ती machine में आपने देखा भी होगा कि यह जो system होता है हमारा यह same होता है बस वो अलग से कुछ चीजे लगा के रखते हैं और वो इसलिए लगाते हैं ताकि जो हमारा stick यहां से निकले तो उसको वो blade के थुरू काट के चोटे-चोटे साइजों में अलग से निकाल के रखें तो इसके लिए इसका जो है system लगाया जाता है और कोई-कोई companies जो है अभी पूरा complete अगर बत्ती machine को दूबत्ती machine convert करने के लिए पचीस अजार रुपए ले रही है लगभग लगभग 25,000 रुपए कुछ में खर्चा आता है जो कि मेरे ख्याल से कुछ करन से उन लोग लेते होंगे वो अलग चीज़ है लेकिन ये हमारा successful हो गया तो हमारा 1000 रुपए तक में ही काम हो जाएगा उससे ज्यादा नहीं लगएगा 1215 से तक ये पूरा ready हो जाएगा और अगर ये चीज़े आप खूट कर लेते हो तो आपका पैसा और बच जाएगा अब कोशिज करते हैं कि ये successful हो जाए बाकी चीज़े वो same होती है कुछ उसमें अलग नहीं हो और उसके बाद हमें इसे लगाना क्योंकि इसकी length जो है काफी बड़ी है और बड़ी होने की वज़ा से ये dive में आके टकराती है तो ये इसको control में रखेगी तो इसको हमने hole कर लिया है नीचे से और hole करने के बाद एक पट्टी इसमें लगाएंगे हम पट्टी और screw और ये इसमें एक cutting की गई होगी cutting हम किये हुए हैं जो की blade के अंदर इसमें आएगी है और ये नीचे से यहां से ये जो है इसको हम screwing कर देंगे ताकि ये हीले डूलेना इसके वज़ा से ये जो नीचे की पट्टी है वो मैं लगाया हुआ हूँ कुछ इस तरीके से ये लगेगी अब ये हमारा fix हो जाएगा तो ये चलेगा तो इसमें कोई problem नहीं होगी तो ये हमारा screw जो है अच्छे से fix हो चुका है टाइट हो चुका है और इसमें थोड़ा सम्मेहनत लगा और इसमें थोड़ा सम oiling कर देते हैं तो आराल देखा जाए तो हमारा ये system जो है ready हो गया है और इसके बाद हम चला के देखते हैं कि इसमें क्या चीज़े अच्छी होती है और क्या खराब और कितना सही से ये चलता है इसके थोड़ा दूर रखते हैं इसको भी मैंने अर्जेस्टेबल बनाया हुआ है आपको दीख रहा होगा तो इस तरीके से भी आप इसको अर्जेस्टेबल ही बनाएंगे अगर fix बनाएंगे तो इसको move करने में कभी छोटा बनाना है तो कभी दिक्कत हो सकती है फिराल तो भी ये इतना ही रहा है तो बनने को तो बड़िया बन रही है अभी फिराल ये black प्रिमिक्स है प्रिमिक्स में भी हमने कुछ चेंज नहीं किया है जो कि अगर बत्ती जिससे हम बनाते हैं वही प्रिमिक्स है क्योंकि हो सकता है कि प्रिमिक्स में भी कुछ चीज़ें इसमें करनी पड़ेगी क्योंकि धूप के लिए उसकी जो powder की formulation है वो भी change होगी तो वो process मैं अगले वीडियो में आपको सारा चीज किलियर ही बताऊंगा कि इसमें भी कुछ settings अभी बाकी है हमारी जो की speeds की है और ये कटने की कटने भी ये कटने को तो सहीं कट रही है लेकिन ये थोड़ी-थोड़ी सी इसमें scratches आ रही है तो इसको भी हम किलियर करेंगे फिर थोड़ा और च रही तो ये हमारा completely धूप मशीन बन जाएगा और आपके बच जाएगे पूरे के पूरे 25,000 रुपए क्योंकि इसको बनाने के लिए बाकी कंपनियां 25,000 रुपए ले रही है लेकिन उसमें कुछ systematic काम होता है ऐसा नहीं कि temporary बना के दे देंगे उसका पैसा लेने का reason भी कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है उस हिसाब से देखा जाए तो ये अच्छी बन रही है बट ये कुछ-कुछ चीजें इसमें आप और करनी बाकी है जैसा कि speed मेरे ख्याल से speed का ये थोड़ा सा problem हो रहा है इसमें क्योंकि speed को भी मैंने इसो चेक किया था तो इसकी drive क उसमें कुछ और क्योंकि ये पुरानी मशीन तो उसमें extra और कुछ settings होगी वैसे normal मशीनों में speed control हो सकता है और मैंने और कुछ-कुछ मशीनों में करके देखा है लेकिन इस मशीन में control नहीं हो पा रहा है तो फिराल आज की इस वीडियो में इतना ही क्योंकि वीडियो काफी लंबी हो गई है और ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को बिलकुल आप subscribe जरूर कर लीजिए और ऐसे कुछ ideas मैं आपको और देते रहूंगा जुगार की चीजे तो फिर subscribe जरूर कर लें आप और इसके अगले वीडियो में मैं बताऊंगा आपको इसकी speed की settings और ये हमारा दूप जो की इसकी formulation और कि इस तरीके से इसका powder जो होना चाहिए उसके बारे में जो हम बात करेंगे तो मिलते हैं अगले कुछ नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यावाद